नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online and offline Gyan में। आज की जो अपडेट है ये एनपीसीआईएल के फॉर्म की है। आप लोग जानते हैं, मैंने आप लोगों से वादा किया था कि ये जो nuclear power corporation of India limited में अप्रेंटिसशिप आ रखी है, इसकी फॉर्म की वीडियो जरूर प्रोवाइड करूंगा। तो फॉर्म की वीडियो लेकर आ गया हूं। थोड़ा जल्दी इसलिए नहीं लेकर आया, बहुत सारे बच्चे कमेंट भी कर रहे थे कि सर जल्दी लेकर आइए, क्यों नहीं ला रहे। रीज़न इसके पीछे ये था क्योंकि ये जो इन्होंने इन अपना रजिस्ट्रेशन नंबर दे रखा है ना इस्टेब्लिशमेंट का, इससे अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे जाके कोई भी फॉर्म ओपन नहीं हो रहा था। तो मैंने सोचा यार फॉर्म ओपन नहीं हो रहा तो भरने का तो इस टाइम पे कोई फ़ायदा नहीं है, तो मैंने वेट किया और अब प्रॉपर तरीके से यहाँ पर इनका जो नंबर है उससे ये पोर्टल पे दिखाई दे रहा है। तो इसका फॉर्म आप जानते हैं दो तरीके से फिल होना है, ऑफलाइन भी और ऑनलाइन भी। तो मैं आपको इस वीडियो में दोनों तरीके बता दूंगा, उसकी चिंता मत करो। अगर आपके एरिया में किसी तरीके की फैसिलिटी नहीं है फॉर्म फिल करवाने की या फिर आपको आता नहीं है, तो डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया है, उस पर जाकर आप लोग जो है रिक्वेस्ट दे सकते हैं और अपना फॉर्म हमसे फिल करवा सकते हैं। हमने लास्ट टाइम भी एनपीसीएल के फॉर्म फिल किए थे, किस तरीके से किए थे डिस्क्रिप्शन में दो वीडियो है, जाकर आप लोग देखिए, आप लोगों को विश्वास हो जाएगा कि हाँ जी हम किस तरीके से एनपीसीएल के फॉर्म को फिल करते हैं। तो बढ़ते हैं, सबसे पहले ऑनलाइन तरीका बता देता हूँ, फिर आपको मैं ऑफलाइन बताऊंगा। तो हमारी जो वेबसाइट है Gaurav junction dot com, W W W dot Gaurav junction dot com, इस पर आप जाएंगे तो आपको NPCIL Apprentice for 2021 दिखेगा, या मैं डायरेक्ट लिंक आपको इसका डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बाकी इसका जो नोटिफिकेशन और फॉर्म है वो सारा का सारा आपको जो है यहाँ पर दिख जाएगा, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे दिख जाएगा। इसमें आपको क्या करना है, आपको ये कॉपी करना है, ये देख रहे हो, इसे कॉपी करना है। कॉपी आप यूँ तरीके से करेंगे, ये इनका इस्टेब्लिशमेंट रजिस्ट्रेशन नंबर है। अगर ये नहीं करेंगे तो काम नहीं चल पाएगा। मैंने सेपरेटली यहाँ पर आपको दे दिया है, इस पर आप कॉपी करेंगे और कॉपी करके आप लोगों को जाना है, मैं बता देता हूँ कहाँ पर आपको जाना है। यहाँ पर, यहाँ पर जाने के बाद जब आप यहाँ पे ये सर्च करेंगे ना, यूँ करके आप पेस्ट करेंगे और पेस्ट करने के बाद आप, मेरा इंटरनेट ऑफ है, मैं ऑन, ऑन नहीं कर रहा क्योंकि वीडियो जो है करप्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर पहले से ही मैंने सर्च कर रखा है, आप जो है यहाँ पर डालेंगे। मैं बता देता हूँ दोबारा आपको कहाँ पर डालना है। जैसे मैं इसे काटता हूँ, सर्च बाय इस्टेब्लिशमेंट नेम में आपको डालना है, ठीक है, सर्च बाय इस्टेब्लिशमेंट नेम में जैसे आप उसको डालते हैं तो आपके सामने नीचे जो है सारे के सारे एनपीसीएल के जितने भी फॉर्म है वो सारे के सारे आ जाते हैं। तो आप जो है यहाँ देख सकते हैं ये NPCIL corporation of India, तो आपकी ट्रेड भी यहाँ पर दिख जाएगी। सिंपल आपको अप्लाई का ऑप्शन दिखाई देगा। मैं इंटरनेट ऑन करके ही दिखा देता हूँ आप लोगों को यार। ये थोड़ा सा ना इनके पोर्टल का मतलब ये है कि बहुत स्लोनेस है, चीज़ें जो है प्रॉपर तरीके से अपडेट नहीं होती है। तो मैंने यहाँ पर इसे सर्च किया, ठीक है, इस्टेब्लिशमेंट नेम में जो नंबर मैंने आपको बताया, और नीचे सारे के सारे एनपीसीएल के फॉर्म जो है निकले हुए हैं ट्रेड वाइज, वो सारे के सारे मेरे पास आ गए। तो जाकर आप लोग जो है डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये है अपनी ट्रेड के अनुसार अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर दिख जाएगा कि आपने कैसे अप्लाई किया। फिर फ्रंट पेज पे, होम पेज पे आपको अप्लाई वाला जो पार्ट है वो दिख जाएगा, उसका प्रिंट आउट आपको निकालना पड़ेगा।
एक तो आपका वो पार्ट हो गया, बाकी जब आप मुझसे फॉर्म फिल करवाओगे तो आपको कुछ परेशान होने की जरूरत नहीं, मुझे तो एक एक चीज़ की नॉलेज है। आप इस पर क्लिक करोगे, उसका प्रिंट आउट निकाल दोगे आप अप्लाई करने के बाद, क्योंकि वो आपका यहाँ पर लगेगा और वो लगने के बाद ही आपका जो है प्रॉपर फॉर्म वैलिड माना जाएगा। इस बार ये लोग अप्रेंटिस प्रोफाइल नहीं मांग रहे हैं, ये इस बार ये चीज़ मांग रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर इन्होंने जो नंबर मांगा है उसके बेसिस पे ये सारी की सारी प्रोफाइल आप लोगों की जांच लेंगे। ठीक है, अब आते हैं आपके फॉर्म पर, जो आपका फॉर्म है, मतलब किस तरीके से ऑफलाइन फॉर्म पहुंचाना है। मैंने ऑनलाइन का प्रोसेस तो आपको बता दिया। ऑफलाइन फॉर्म के लिए मैं जो है या तो आप W W W dot Gaurav junction dot com पर जाके फॉर्म निकाल सकते हैं, या फिर आपको मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से निकाल सकते हैं। ये फॉर्म का लिंक है, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ओपन हो जाएगा, उसमें फॉर्म और नोटिफिकेशन सब कुछ अटैच्ड है। सबसे पहले फॉर्म को कहाँ को पहुँचाना है वो आपको मैं बता देता हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये एड्रेस है प्रॉपर जहाँ पर आपको फॉर्म को पहुँचाना है। ठीक है, तो इस एड्रेस पे आपका फॉर्म जाएगा और यहाँ पर जो है फॉर्म में जो चीज़ें मैं क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पर जिस ट्रेड के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, बाकी डिटेल वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया। अगर आपको पता नहीं है कि आप कैसे अप्लाई करना, मतलब अप्लाई कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, तो आप डिटेल वीडियो देखो, आपको सब कुछ समझ आ जाएगा। तो यहाँ पर अप्लाई करने के लिए यहाँ पर ट्रेड डालनी है सबसे पहले। उसके बाद विज्ञापन सूचना नंबर ऑलरेडी डला हुआ है, छेड़ने की जरूरत नहीं है। कैपिटल लेटर में अपना नाम लिखना है। उसके बाद यहाँ पे फ़ोटो चिपका देना, ठीक है, ढंग से अच्छे तरीके से। फ़ोटो पे सिग्नेचर करने के लिए मना किया है, ऐसा नहीं बोला कि फ़ोटो पे आपको जो है सिग्नेचर करने हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन का जो नंबर होता है वो डलवाना है और प्रोफाइल आपकी हंड्रेड परसेंट होना चाहिए, अस्सी से हंड्रेड परसेंट, तभी वो वैलिड मानी जाती है। अगर आपको अप्रेंटिसशिप प्रोफाइल हमसे बनवानी है तो आप डिस्क्रिप्शन में हमसे कैसे रिक्वेस्ट दे सकते हैं तो उसका भी लिंक दिया, वहाँ पे रिक्वेस्ट दे के हम आपका कंप्लीट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको फादर का नाम लिखना है कैपिटल में ही, ठीक है। अगर आप लेडी हैं तो आपको हस्बैंड का नाम लिखना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना जेंडर लिखना है, जो भी आप हैं, पुरुष या अगर महिलाएं हैं तो महिलाएं। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको जन्म तिथि डालनी है, जो भी आपकी डी ओ बी है, D D M M Y Y के फॉर्मेट में डाल देना, D D M M Y Y. For example मेरा जो जन्मदिन है वो आता है एक एक उन्नीस सौ नब्बे, ये मेरा जन्मदिन है, तो इस तरीके से डाल देंगे ज़ीरो वन ज़ीरो वन, ठीक है, दो डिजिट, दो डिजिट के ये और चार डिजिट का ये। उसके बाद आपको अपना जो है यहाँ पर नेशनैलिटी लिखनी है, इंडियन करना है इसको, आई वो I N D I A N, Indian, India नहीं इंडियन, ध्यान रखना। धर्म आप लोगों को यहाँ पर मेंशन करना है, रिलीजन डालना है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई जो भी आप हैं। उसके बाद किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जनरल से, ओबीसी, एससी से या फिर जो है आप पीडब्ल्यूएस से। उसके बाद आप लोगों को ये एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज का रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है अगर है तो, अगर नहीं है तो यहाँ पर जो है नो कर देना और कुछ नहीं करना। आपको मैरिटल स्टेटस डालना है, आप सिंगल हैं या फिर जो है मैरिड हैं, वो आपको इस तरीके से टिक कर देना जो भी आपका है। उसके बाद आपको अपना प्रॉपर एड्रेस यहाँ पे मेंशन करना है, जो भी आपके घर पर एड्रेस है, ये आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस है। उसके बाद अगर आपका परमानेंट है तो परमानेंट भी डाल दो, अगर दोनों सेम है तो दोनों डालो अलग अलग, या फिर जो है आप ऐसे भी लिख सकते हैं, एक में डालने के बाद एक में एज अबव कर सकते हैं, ये आपकी मर्जी है, कैसे भी आप लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर हमेशा कॉन्टैक्ट नंबर वही डालो जो एक्टिव रहता हो, वरना दिक्कत हो जाएगी। ईमेल आईडी वही डालनी है जो हमेशा एक्टिव रहती हो। उसके बाद आधार नंबर आप लोगों को डालना है, ध्यान रखना इस चीज़ का। उसके बाद फिजिकली चैलेंज है तो येस करो, अदरवाइज नो करो। अगर है तो सारी चीज़ें आपको मेंशन करने पड़ेगी किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों की हाइट डलेगी सेंटीमीटर में, यहाँ पे वेट डलेगा। हाइट कई बच्चों को सेंटीमीटर में नहीं पता, फॉर एग्जांपल छः फीट आपकी हाइट है तो आप गूगल पे जाएंगे, यूँ लिखेंगे convert 6.0 feet into centimetre. किसी बच्चे की 5.7 है तो यहाँ पर जो है आप कन्वर्ट करेंगे 5.7, कन्वर्ट 5.7 फीट इंटू सेंटीमीटर, तो आपको प्रॉपर हाइट सेंटीमीटर में 170, 175, 180, 160 वो दिख जाएगी। कितनी चाहिए? आई थिंक 127 चाहिए, मैं वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ डिटेल वाली, उसमें दिख जाएगा। उसके बाद नीचे बढ़ेंगे, आपको अपनी क्वालिफिकेशन डालनी है। क्वालिफिकेशन सिर्फ आपको ITI की डालनी है, 10वीं की डालने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आपने एग्जामिनेशन पास कब किया, ITI कब पास करी, आपके ITI इंस्टीट्यूट का नाम लिखना है। उसके बाद ईयर ऑफ पासिंग लिखना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो है आप लोगों को ट्रेड लिखनी है जो भी आपकी है। उसके बाद कितने नंबर आए आपके वो लिखने हैं। टोटल में से 2700 में से है तो 2700 में से कितने आए, 2000 आए, 2000 लिखो इसके अंदर। उसके बाद आपको जो है यहाँ पर टोटल कितने में से नंबर मिले वो आपको लिखने हैं। उसके बाद आपकी परसेंटेज कितनी बनी वो लिखने हैं। अब एक चीज़ और बता दूँ, यहाँ पर एग्जामिनेशन कौन सा पास है तो यहाँ पर ITI लिखना, ठीक है। इन्होंने पता नहीं बेवकूफ़ों ने किस तरीके से दे रखा है। यहाँ पर ITI लिखना है और ITI लिखने के बाद जो है यहाँ पे आप लिखना पासिंग ईयर, ध्यान रखना इस चीज़ का। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, बारहवें ये जो इक्कीसवां नंबर है आपका, इसे मैं बताता हूँ आपको। यहाँ पर बोल रहे हैं ये आ, क्या कुंडलू न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट की स्थापना के लिए भूमि, ये आप छोड़ दो, ये इसमें आप नो कर देना। अगर आपकी भूमि उसकी स्थापना में गई है तो ही ये काम होता है। और मुझे पता है ninety nine percent hundred percent ही बच्चे नो पे क्लिक करेंगे तो नो पे ही आपको करना है। उसके बाद अगर आप यस करते हैं तो सारी डिटेल भरने पड़ेगी, इसके पे मैं आपको कुछ नहीं बता रहा, कुछ है नहीं आपका लायक। यहाँ पे आप जो है are you under contractual obligation, इसको नो कर देना। उसके बाद यहाँ पर जो है नाम एवं पता दो व्यक्तियों से कम नहीं हो जिनसे आपका व्यवसायिक समझ क्षमता के संबंध में संदर्भ किया जा सकता है। Name and address of not less than two percent to whom a reference, आपको दो रेफरेंस देनी है तो यहाँ पर उसका नाम लिख देना, ठीक है। Name and address not less than, यहाँ पे नाम लिख देना और उसका यहाँ पर एड्रेस लिख देना। पड़ोसी का दे दो, अपने दोस्त का दे दो, जो भी आपका है, तो जो प्रोफेशनल टच में आप उनसे दे देना। यहाँ पे साफ साफ लिखा है name and address of not less than two person to whom a reference can be made regarding your professional competence. आपकी जांच पड़ताल के लिए जो है इस तरीके से मांगते हैं, दो रेफरेंस देनी है आपको, मतलब दो व्यक्तियों की, ठीक है। समझ गए ये चीज़। आप अपने दो दोस्तों का दे देना, किसी का भी दे देना एड्रेस और नाम लिख के। उसके बाद यहाँ पर चौबीसवें नंबर पे बोल रहे हैं कि detail of relative already employed in the department. तो अगर आपका कोई यहाँ पर डिपार्टमेंट में काम है तो आप यस करेंगे, अदरवाइज नो करके आगे बढ़ेंगे। इसे आपको नो ही करना है, नो ही करो उसको, ठीक है। पच्चीसवां नंबर है have you attended any written test interview conducted by K K N P P. आपने पहले कोई एग्जाम या इंटरव्यू दिया है तो हाँ करेंगे, अदरवाइज नो करेंगे, वैसे नो ही करके आगे बढ़ना। उसके बाद छब्बीसवां any other information you may wish to add, अगर आपके पास कोई और इन्फॉर्मेशन है तो आप ऐड करना चाहते हैं तो कर दो, अदरवाइज ये कंपलसरी नहीं है, इसको जो है एन ए कर देना, एन ए नॉट एप्लीकेबल। उसके बाद आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर दिनांक डालेंगे, जिस दिन आप फॉर्म को पहुँचा रहे हैं यहाँ पे प्लेस डालेंगे और यहाँ पे हस्ताक्षर करेंगे अपने। हम, हम जो फॉर्म फिल करते हैं आपका किस तरीके से करते हैं, हमें सब हस्ताक्षर करने आते हैं, आपसे हस्ताक्षर करवा के हम प्रिंट आउट उसका जो है उसी कलर में निकालते हैं, और आपको पता है कलर प्रिंट आउट की कॉस्ट कितनी होती है, इसी वजह से हमसे फॉर्म फिल करवाने के लिए इसकी कॉस्ट ज़्यादा रखी हुई है। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को ये जो है जो आपकी क्वालिफिकेशन आप अटैच करके भेजोगे, जो जो भेज रहे हो उस पर आप हाँ करेंगे। दसवीं की आपको मार्कशीट सर्टिफिकेट जो भी है भेजेंगे, ITI सर्टिफिकेट आपको भेजना है, ITI की मार्कशीट आपको भेजनी है। उसके बाद conduct certificate from two gazetted officer from concern industrial, ये दो राजपत्रित अधिकारी संबंधित संस्थाओं से आचरण प्रमाण पत्र, ठीक है। Conduct certificate from two gazetted officer और फ्रॉम कंसर्न इंस्टीट्यूशन, ये कोई कंपलसरी नहीं है, इस पर आप नो करके आगे बढ़ना। उसके बाद जो भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं वो आप लिखना, अगर आप जनरल है तो आपको नो करने की ज़रूरत है यहाँ पे। उसके बाद या ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करते हैं तो यस करो, डॉक्यूमेंट लगाओ, अदरवाइज नो करो। उसके बाद लैंडलॉर्ड सर्टिफिकेट, अगर आप किराए पे रहते तो आप यस करेंगे और डॉक्यूमेंट भेजेंगे, अगर आपके पास नहीं है, अदरवाइज कोई दिक्कत नहीं है, इसमें आप नो करके आगे बढ़ जाएंगे। आगे बढ़ो, P W D certificate issued by the competent authority, तो यहाँ पर जो है आपको पी डब्ल्यू डी का सर्टिफिकेट अगर है आपके पास तो लगा दो, विकलांग वाला, अदरवाइज सबके लिए कंपलसरी नहीं है। आधार कार्ड यस करेंगे, आगे बढ़ेंगे। अदर क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो लगा दो, अदरवाइज कोई कंपलसरी नहीं है। दो आप यहाँ पे वो रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपको अलग से भेजनी है, ठीक है। ये मैं आपको, अ, अ, सब बता दूंगा, चिंता मत करो, सब कर दूंगा मैं अगर आप मुझसे फॉर्म फिल करवाते हैं। वैसे इसमें मैंने सब बता दिया। उसके बाद it is certified that the xerox copy and the Eligible and readable copies of certificate are attach. तो ये जो है आप अटैच कर देंगे जितने भी डॉक्यूमेंट है। उसके बाद यहाँ पे सिग्नेचर करेंगे, डेट डालेंगे, स्थान लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो है ये करेक्टर सर्टिफिकेट है, आप लोग को पता ही है करेक्टर सर्टिफिकेट किस तरीके से बनता है, मैंने क्लैरिटी इस पे दे रखी है। और यहाँ पर जो है इस तरीके से आपको जो ये फिल करवा के और साथ में जो सर्टिफिकेट आपको मिलता है उसको फोटोकॉपी लगा के आपको भेज देनी है। और करेक्टर सर्टिफिकेट एक और चीज़ बता दूँ, ज़्यादा कंपलसरी नहीं है, यही आप भेज देना करेक्टर सर्टिफिकेट में, क्योंकि यहाँ पर इन्होंने एक चीज़ दे रखी है कि जो बच्चा है ना, यहाँ पर ये जो डॉक्यूमेंट की लिस्ट दे रखी है इसमें करेक्टर सर्टिफिकेट मेंशन नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने जो है conduct certificate from two gazetted officer और two concern institution original to be attached, ठीक है, ओरिजिनल टू बी अटैच्ड। तो ये जो है मे बी ये करेक्टर सर्टिफिकेट वाला पार्ट ये हो सकता है, लेकिन ये प्रॉपर क्लैरिटी नहीं है, इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप यही वाला भेज दो। करेक्टर सर्टिफिकेट आपके पास है तो आप भेज सकते हैं, अदरवाइज़ कोई आपको जद्दोजहद करने की ज़रूरत नहीं है, इससे भी आपका काम चल जाएगा। अगर आपका सिलेक्शन होता है तो उस टाइम पे जो है फिर हम करेक्टर सर्टिफिकेट इनको प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक है। ये सब करने के बाद मैंने आपको सब कुछ दे दिया है और यहाँ पर जो है आपको इस एड्रेस पे फॉर्म को पहुँचा देना जो मैंने आपको दिया है, ये ये एड्रेस पे आपको फॉर्म को पहुँचा देना है, ठीक है। बाकी धन्यवाद, मैंने सारी चीज़ें आपको क्लियर कर दी है, क्या जो भी आपका फॉर्म वॉर्म है एवरीथिंग मैंने बता दिया है। अभी भी कोई समस्या है कमेंट बॉक्स में मेंशन करो ताकि मैं आपको अच्छे से क्लैरिटी और दे सकूँ और आपको जो है समझा सकूँ। बाकी जो दूसरा चैनल है गौरा जंक्शन, उससे भी जुड़ जाइए, उस पर भी आपको टाइमली अपडेट्स हम प्रोवाइड कर रहे हैं। Thank you, ठीक है। और इसे भी सब्सक्राइब कर लो ताकि आने वाली अपडेट्स मिले। लास्ट डेट आपको पता ही है, सब कुछ मैंने आपको बता दिया क्या कहाँ से आपको मिलेगा। धन्यवाद।